Hello everyone, welcome to A A online solution. कैसे आप लोग? तो आज ही इस वीडियो का मकसद मेरा ये है कि आप लोग परेशान हो रहे हैं सर कि practical copy का मतलब प्रैक्टिकल एग्जाम कब होगा, practical copy जमा कब करना हमको, ठीक है। बाकी एग्जाम का डेट तो आपको पता चले गया, मैं बता ही दिया था बता ही दिया था उस टाइम। तो फिलहाल इस वीडियो में मैं बहुत कम टाइम में ही हम जानेंगे practical copy कब जमा होना है, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना, ओके। आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं क्लास ट्वेल्थ का। क्लास ट्वेल्थ के यहाँ पे दिया हुआ है और ये डेट शीट क्लास ट्वेल्थ का दिया हुआ है, ठीक है। अब नीचे मैं दिखाता हूँ क्लास ट्वेल्थ। देखो नीचे जो डेट शीट दिया उसके नीचे लिखा हुआ है यहाँ पे प्रैक्टिकल का कॉपी कब जमा करना है। Practical examination will be held between नौ जनवरी दो हज़ार इक्कीस से अट्ठारह जनवरी दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। यानी कि नौ जनवरी दो हज़ार इक्कीस से अट्ठारह जनवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच, यानी कि कितना दिन हो गया, नौ नौ आठ दिन, अठारह, यानी कि नौ दिन के अंदर आपको प्रैक्टिकल एग्जाम होना है। अब जिस हाल में हो, चाहे स्कूल में एग्जाम ले, चाहे तो practical copy बनाओ, जमा करो, है ना। तो इस तरह से आप जाना है स्कूल में मिलना और आपको पता चल जाए कि कब एग्जाम होना है प्रैक्टिकल। यानी कि आपके एग्जाम होने से पहले एग्जाम होगा, आपका जो बोर्ड का एग्जाम होगा ना, उससे पहले आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम हो जाएगा। डेट याद रखना, ये क्लास ट्वेल्थ का है, ठीक है, क्लियर है। बाकी डेट वगैरह तो आपको पता है क्लास ट्वेल्थ में कौन कौन सा एग्जाम कब होना है, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इधर ले लीजिए। अब आइए क्लास टेंथ का दिखाता हूँ मैं, उसका क्या देख बोलता है। ये देखो क्लास टेंथ का है, ये मैं बताया था आपको पिछली वीडियो में कि क्लास टेंथ का रिजल्ट ये है, है ना। तो आप इस सॉरी रिजल्ट मैं बोल रहा हूँ, क्लास टेंथ का जो है क्या बोलते हैं उसको, डेट शीट, है ना, एग्ज़ाम का डेट, कौन कौन सा दिन कौन सा पेपर होना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे नीचे देखो दिया हुआ है, यहाँ देखिए नीचे नीचे यहाँ पे लिख रहा है प्रायोगिक परीक्षा का कार्यक्रम, ठीक है। ऐच्छिक विषय हो या गृह विज्ञान, संगीत, नृत्य, विलिप, ललित का जो भी हो, इन सभी का जो है परीक्षा होगा 20 जनवरी से लेकर 20 एक दो हज़ार इक्कीस से लेकर 22 एक दो हज़ार इक्कीस तक, यानी कि सिर्फ एक दिन, दो दिन सॉरी, 20 दिन का, 21 दिन का, अब बाईस, अच्छा तीन दिन, तीन दिन टाइम दिया जाएगा आपको, बीस एक दो हज़ार इक्कीस से बाईस एक दो हज़ार इक्कीस तक। उसके बाद फिर इसका इंटरनल मैटर है कि वहाँ का स्कूल का क्या क्या काम है, कब जमा करना है, वो सब अलग है। आपका एग्ज़ाम यही होगा बीस से लेकर बाईस तक, बीस से लेकर बाईस जनवरी तक। तो याद रखें, आप आपने कॉपी स्कूल से मिलते रहे, आपको practical copy बनानी है, है ना। तो बहुत जल्दी वीडियो अपलोड कर देंगे practical copy कैसे बनाया जाता है। फिर भी पिछले साल का practical copy कैसे बनाएं, आप यूट्यूब पर सर्च करो डायरेक्ट जा करके practical copy कैसे बनाएं, ठीक है। सबसे पहले मेरी वीडियो आ जाएगी, और नहीं तो इस वीडियो के लास्ट में आपको एक वीडियो दिखेगा, ठीक है। वहाँ पे जाना, और आपको पूरी तरीके से पता चले कैसे बनाना है। ऐसे इस बार 2020 के लिए, 2021 के लिए क्या है फंडा, ठीक है, कैसे लिखना है बेहतर तरीके से, ताकि 20 नंबर की अगर practical कॉपी है तो कम से कम 20 नहीं तो 19 तो पक्का मिल जाए हमको, समझे। 20 अगर देता तो ठीक है, लेकिन उन्नीस, उन्नीस नंबर से नीचे नहीं आना चाहिए। तो ऐसे practical copy लिखना है, सजा करके लिखना है, कैसे लिखना है मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए भी बहुत जल्दी कॉपी मैं रेडी करूंगा और ये वीडियो उसके लिए भी अपलोड अपलोड कर दूंगा कि practical copy कैसे बनाना है, टेंथ का, ट्वेल्थ का, साइंस का अलग से बता दूंगा मैं, सोशल के लिए अलग, अलग से बता दूंगा। बिकॉज स्टूडेंट साइंस में, सोशल में मतलब कि थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है सर कि कैसे क्या करें, कैसे क्या करें, समझ नहीं आता। तो वीडियो के माध्यम से आप आराम से एकदम ज्यों के त्यों छाप दीजिएगा, ठीक है, टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। तो याद रखना practical copy ये दिन होगा, आपके एग्जाम से पहले practical exam होना है। अब practical exam जैसे भी हो सकता है कॉपी जमा हो जाए, वही practical exam. तो अभी तो अभी तक तो वैसे ही देखने, आ, देखने को आ रहा है, पिछले बार तो ऐसे ही हुआ, practical copy सारा लिख के जाओ, स्कूल में जमा करो, हो गया वही एग्जाम। बाकी ठीक है, क्लियर है तो ओके, वीडियो करता हूँ लास्ट, अच्छी लगी तो लाइक वाइक कर देना। That's all, thank you everyone.